दोस्तों, आज मैं आपको देने वाला हूँ garden tour का वीडियो और आज मिलेंगे आपको ढेर सारे अपडेट, जैसे कि आप ये सामने देख रहे हैं अंगूर का अपडेट है। आज मैं आपको ड्रैगन फ्रूट का, पाइनएप्पल का, अनार का, नींबू का और साथ में गार्डन में लगे हुए सारे पौधों का अपडेट दूँगा और बताऊँगा कि अभी मैं इनमें क्या खास काम कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत रिक्वेस्ट आ रही थी, स्पेशली अंगूर को लेकर बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि सर अंगूर का अपडेट बताइए। तो वीडियो आज आपको पूरा देखना है, garden tour का वीडियो है, पूरी जानकारी मिलेगी। साथ में वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं terrace and gardening YouTube channel. यदि आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मैं जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो देखिए, वीडियो की शुरुआत हम करेंगे इस तरफ से और यहाँ पे आप देख रहे हैं तो हमारी लगी हुई है भिंडी। अब ये भिंडी कैसी है तो इसमें मिक्स्ड भिंडी लगी हुई है हमारी, कुछ रेड भिंडी है, ये आप देख सकते हैं इस तरह से होती है ये लाल भिंडी, और लाल भिंडी के कुछ पौधे सामने की तरफ हैं और ये है हरी भिंडी। ये रेक्टेंगुलर ग्रो बैग है जो कि बहत्तर छत्तीस बारह इंच का है। इसमें ढेर सारे पौधे लगे हैं और यहाँ से हमें बहुत भिंडी मिलती है। दो दिन पहले ही भिंडी की हार्वेस्टिंग हुई थी और अभी देखिए फिर से भिंडी इतनी बड़ी हो गई है, क्योंकि भिंडी बहुत तेज़ी से बढ़ती है। ये जो आप देख रहे हैं ये भिंडी दो दिन में बड़ी हो जाएगी। ये फूल खिल रहा है और ये दोनों बड़े होने के बाद ये हो जाएगी। तो भिंडी को आपको जल्दी जल्दी हार्वेस्ट करना होगा। पीछे की तरफ आप देख सकते हैं तो लौकी के पौधे हैं। ये जो लौकी हैं ये हमने थोड़े मतलब अभी नए हैं पौधे, ज़्यादा पुराने नहीं हैं। और इन लौकी के पौधों में लग रही हैं लौकी। किस तरह से लौकी लग रही हैं ये आप देखिए, और कितनी लंबी ये लौकी है। यहाँ से कल हमने तीन लौकी हार्वेस्ट की थी, दो यहाँ से की थी और एक लौकी उस एसी के आउटडोर यूनिट के ऊपर थी। यहाँ पे आप देख लीजिए तो गोल लौकी हमारी बन रही है, ये गोल लौकी है और ये इससे कवर है क्योंकि फ्रूट फ्लाई का इस पे अटैक ना हो, और साथ में ये इसका कलर भी अच्छा रहता है। और अभी इनमें काफ़ी अच्छे फूल आ रहे हैं, ये देख सकते हैं आप, ये फूल हैं, ऊपर भी फूल हैं। ये लौकी का फीमेल फूल है, ध्यान रखिए। फीमेल फूल को आपको पॉलिनेशन करना होगा इसमें ताकि जो इसका फूल है वो ख़राब ना हो, तो कोई भी मेल फूल लेके पॉलिनेशन कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं तो ये है हमारी धनिया, और ये धनिया गर्मियों वाली धनिया है, देखिए काफ़ी अच्छी है। और जैसे ही आप इस तरह से हाथ करेंगे इसमें बहुत अच्छी खुशबू आने लगती है, तो बहुत तेज़ खुशबू आती है धनिया की। और ये गर्मियों में लगाई गई धनिया है, तीन फीट बाई तीन फीट के प्लांटर में ये लगी है। इस तरफ की बात करें तो यहाँ पे हमने बरबटी लगा दी है, आप देख सकते हैं। अब ये बरबटी के जो बीज हैं वो उगते ही आ रहे हैं, बहुत जल्दी उग जाती है, लगभग दो से तीन में, तीन दिन में ही ये बरबटी उग जाएगी। और हमने थोड़े से ज़्यादा घने बीज लगाए हुए हैं और इसमें से कुछ पौधे हम निकाल देंगे जब अगर ज़्यादा घने हो जाएंगे तो। इस तरफ की बात करें तो ये हमारा जो है मालबेरी जिसे बोलते हैं, सहतूत का पौधा है, इसे मैं नर्सरी से लाया था और इसे मैंने यहाँ लगा दिया था। इसमें इस समय फ्रूटिंग होती है, लेकिन पौधा नया है इसलिए फ्रूटिंग नहीं कर रहा है। और ये है शतावरी का पौधा और इसको, इसकी इस बार रूट निकाली थी हमने, कुछ रूट निकाल के फिर से इसके जो मेन कंध है उसे लगा दिया था। सामने वो हमारी कंपोस्ट बिन रखी हुई है। यहाँ पे आपको दिखाएं तो ये है हमारे बारहमासी करेले के जो बीज लगाए थे, तो उनके पौधे अब उगाए हैं, बड़े होने लगे हैं। इस समय आप लौकी, गिलकी, करेला इस तरह की चीज़ों को लगा सकते हैं। अभी बहुत अच्छा समय है, इस समय ये आराम से हो जाते हैं। यहाँ पे आप देख लीजिए तो ये है हमारी लौकी जो हमने पहले लगाई थी, ये भी गोल होती है, यहाँ पे लगी हुई है। ये देख लीजिए एक गोल लौकी और, और भी लौकी इसमें आ रही हैं। कुछ हमने यहाँ पे एक लंबी वाली लौकी भी है, ये देख सकते हैं यहाँ पे ये लौकी बन रही है। तो ये एक लंबी वाली लौकी का ग्रो बैग है यहाँ पर। और ये जो आप देख रहे हैं तो ये दो ग्रो बैग हैं वाइट वाले करेले के। और इन सब में अभी हमने गोबर की खाद का इस्तेमाल किया है, आप देख सकते हैं, आपको देखने में पता चल जाएगा। देखिए कितनी सारी गोबर की खाद है। और एक और ख़ासियत क्या है मेरे इस गोबर की खाद के साथ साथ इसमें केंचुए बहुत ज़्यादा होते हैं। तो आप इस तरह से देखेंगे तो देखिए ये, ये मिल गया हमें, ये देखिए केंचुए, कितने सारे केंचुए हैं यहाँ पर, ये देख सकते हैं आप। और ये जड़ें इनकी, ये देखिए यहाँ पे एक, एक और केंचुआ ये है, ये देखिए ये जड़ हैं हमारे, जो, जो हमारे ये आ, करेले लगे हुए हैं सफ़ेद वाले, उन करेले की जड़ देखिए ये है। और अभी हमने इतने सारे ये केंचुए होते हैं तो नेचुरली इसमें जब हम गोबर की खाद डाल देते हैं तो ये वर्मी कंपोस्ट बन जाता है। और मिट्टी बिल्कुल यहाँ पर क्या है, पोरस बनी हुई है। 18 बाई 24 इंच का एक ग्रो बैग है। और अब आप देखिए इसमें फूल भी काफ़ी अच्छे आ रहे हैं और करेले भी काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। ये देख सकते हैं इस तरह से ये वाइट करेला लगा हुआ है और इस तरह से ढेर सारे ये वाइट करेले लग रहे हैं। पहली बार मैंने वाइट करेला लगाया था, बहुत अच्छे से होता है, खाने में बहुत अच्छा लगता है और कड़वा नहीं होता ये बहुत ज़्यादा, ये इसकी खासियत है। अगर आपको कड़वे करेले खाना पसंद नहीं है तो फिर आप इस तरह से लगा सकते हैं। ये बेल है और यहाँ पे क्रीपर नेट से ये ऊपर की तरफ फैल गई है, कुछ ये साइड की बेल है इसलिए ये नीचे की तरफ आ रही है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस तरफ ये आप देख रहे हैं तो ये स्नेक गार्ड है। स्नेक गार्ड का जो यहाँ पे हमने तीन चार बीज लगा दिए थे, फिर दो ही पौधे बचाए हैं, छोटे ग्रो बैग में लगा दिया गया है। इसके लिए बड़ा ग्रो बैग होना था इसलिए हमने दो पौधों को ही अभी यहाँ पर रखा हुआ है। और ये एक्स्ट्रा लॉन्ग है, बहुत लंबा होता है ये। इसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं तो हमारे जो टमाटर के पौधे हैं वो हैं, उनमें ज़्यादा कुछ ग्रोथ नहीं है, बस टमाटर लग रहे हैं। ऊपर कुछ फूल आए थे जो सूख गए हैं और यहाँ पे भी टमाटर हैं। लेकिन मैं एक और चीज़ दिखा दूँ आपको, यहाँ पे जो हमारे टमाटर के पौधों में न्यू ग्रोथ हुई है, इस ग्रोथ में जो है टमाटर सेट भी होने लगा है। कैसे सेट हो रहा है ये देखिए, अभी ये फूल आए थे, फूल से ये टमाटर सेट हो गया है, यहाँ पर भी हो गया है और यहाँ पर भी हो गया है। तो ये जो टमाटर हैं इनमें क्या है ना, धूप नहीं आती अभी, बहुत ज़्यादा धूप नहीं आती। ऊपर आप देखिए अभी यहाँ पर green net नहीं है, फिर भी बहुत ज़्यादा धूप नहीं आ रही है। तो यहाँ पे मौस जो कह सकते हैं कि इनको उतना गर्माहट नहीं मिल रही है, इसलिए ये अभी बचे हुए हैं और इनमें जो है हमें फूल और फल भी मिल रहे हैं, मतलब टमाटर भी मिल रहे हैं। इस तरफ का अपडेट है तो ये है हमारी भिंडी, और भिंडी काफ़ी अच्छे से चल रही है, भिंडी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, काफ़ी हमें हार्वेस्ट करने को मिल रही है। इस तरह से ये हो जाती है, आप देखिए। और ये भिंडी का अभी फूल खिलने वाला है, ये खिल खिलेगा और इसका फूल खिल चुका है, तो ये भिंडी बन चुकी है। पहले इस तरह से भिंडी आती हैं और बाद में इसका फूल खिलता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। जैसे अभी इसमें फूल नहीं खिला है, ये खिलेगा, शायद खिल चुका है, और इसमें अभी फूल खिलेगा इसके बाद। तो ये भिंडी, कुछ लोग सोचते हैं कि मेरी भिंडी बन गई, फूल तो आया नहीं, तो अभी इसमें फूल खिलेगा। तो ये है भिंडी का अपडेट। ये भी बड़ा ग्रो बैग है। अब देखिए हमने एक एक महीने के अंतर से भिंडी लगाई है, तो ये भिंडी भी लगभग अब हमें तोड़ने मिलने लगेगी। तो अब हम अगले महीने नई भिंडी लगा लेंगे किसी दूसरे ग्रो बैग में, और ये पूरी जनवरी से लेके हमें पूरी बारिश के समय तक अगस्त सितंबर तक भिंडी हम लगा सकते हैं। उसके बाद नहीं लगाई जाती क्योंकि सर्दियों में भिंडी होती नहीं है। इसके बाद ये आप देख लीजिए, ये हमारी कंपोस्ट बिन जो मैंने बनाई है खुद ही। नीचे एक नल लगाया है, ऊपर इस तरह से देखिए यहाँ पर छेद बनाए हुए हैं, और इसको भरते भरते अभी देखिए इतनी भर गई है, लगभग 50% ये भर गई है। और डिकम्पोजिशन भी स्टार्ट हो गया है किचन वेस्ट का। हम इसमें किचन वेस्ट डाल देते हैं, उसके साथ ये देखिए कुछ कार्डबोर्ड के टुकड़े, सूखी पत्तियाँ और ये सब नहीं है तो आप फिर जो कोकोपीट होती है उसको भी डाल सकते हैं। तो ये कंपोस्ट बिन का कंप्लीट वीडियो चैनल पे पब्लिश है, कैसे मैंने इन्हें इसे बनाया था, कैसे मैं किचन वेस्ट डालता हूँ, आप देख लीजिए। इसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं तो ये है हमारी लौकी जो कि पुरानी वाली हैं, इनकी बेल काफ़ी ज़्यादा फैल चुकी हैं, आप देख सकते हैं। ऊपर की तरफ कुछ पत्ते अभी सूख रहे हैं, वो कॉमन है, वो सूखेंगे ही, उनसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पे कुछ तोरई लगी हुई है और कद्दू लगा हुआ है। इसके बाद यहाँ पे हमारा चेरी टमाटर, तो चेरी टमाटर में भी अभी फूल आ रहे हैं, कुछ टमाटर बन भी गए हैं। अब देखते हैं ये कितने बड़े होते हैं। देखिए इस तरह से ये टमाटर यहाँ पर बने हैं। सामने आप देख रहे हैं तो ये बरबटी है, बरबटी में भी बरबटी लग रही है, ये भी बहुत जल्दी बड़ी हो जाती है तो हम हार्वेस्ट कर लेते हैं। यहाँ पे लगी हुई है हमारी धनिया, और धनिया भी धीरे धीरे ग्रो हो रही है। यहाँ धूप बहुत कम आती है तो धूप की कमी इसको हो गई है।
ये ड्रैगन फ्रूट, अब ड्रैगन फ्रूट में क्या है कि यहाँ पर फूल आने लगे हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो अगर आप पीछे तरफ देखेंगे तो आज एक फूल खिला भी है वहाँ पर देखिए, और ये देखिए यहाँ से आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे देखिएगा जहाँ मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे देखिए एक फूल खिल चुका है, उस तरफ चार पांच फूल आए हुए हैं। और इस तरह से ये तो न्यू ग्रोथ है, इस तरह से बड बनती है और उससे इसमें फूल आते हैं। यहाँ पे दिखा देता हूँ मैं आपको, ये भी देखिए ये फूल भी खिल चुका है और अभी तो मुरझा गया है। तो यहाँ पे ये फूल है और ऊपर ये देख रहे हैं आप, यहाँ पे ये फूल अभी खिलने वाला है। तो ड्रैगन फ्रूट में अब फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई, मतलब लगभग एक महीने बाद हमें यहाँ से ड्रैगन फ्रूट मिलने लगेंगे और कंटिन्यू अब ये नवंबर दिसंबर तक फ्रूटिंग करता रहेगा। और इसकी हमने इस तरफ से कटिंग कर दी थी, एक तो हमें रास्ता बनाना था, दूसरी आप टिप कट करेंगे तो इसमें फ्रूटिंग जल्दी स्टार्ट हो जाएगी। जैसे ये टिप हमने कट की, यहाँ तक थी ये, तो यहाँ से कट कर दीजिए तो इसमें हो सकता है कि इस समय जल्दी फ्रूटिंग हो जाए। इसके बाद यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ तो हमारी सेम फली जो कि बारहमासी है, यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने टैग भी लगाया है, आप इस तरह से टैग इस्तेमाल कर सकते हैं। ये टैग मिल जाएगा आपको वेबसाइट ऑर्गेनिक बाज़ार डॉट नेट पर। ये अब इस सेमफली में हो क्या रहा है, इसमें लग गया है एफिड्स। आप देखिए इसमें इस तरह से एफिड्स लगते हैं और ये पत्ते खा रहे हैं पूरे और काले काले होते हैं, दोनों तरफ ये आ जाएंगे इस तरह से। तो आपको क्या करना है, इसे तेज़ स्प्रे पंप में पानी भरिए और उसे तेज़ बौछार से इसे साफ़ कर दीजिए सबसे पहले तो। फिर आपको क्या करना है, इसमें किसी भी नीम ऑयल को आप मिलाइए डिश वॉश के साथ और उसका स्प्रे कर दीजिए। दो तीन बार आप ऐसा करेंगे तो ये सारे एफिड्स धुल जाएंगे और आपके पौधे स्वस्थ हो जाएंगे। तो ये तरीका है इससे से बचने का और आसान तरीका है, आप ज़रूर ट्राई करें। बाकी लेकिन अगर आपने इन्हें ऐसे ही छोड़ दिया तो ये बहुत ज़्यादा फैलता है, हर दिन ये पौधे में डबल से ट्रिपल हो जाएगा और लगभग एक हफ्ते में ये पौधे ही ख़त्म हो जाएंगे, इतना ज़्यादा ये ख़तरनाक होता है। तो यहाँ पे हमारे सेम फली का अपडेट। अब मैं आपको दिखा देता हूँ हमारे पाइनएप्पल का अपडेट। काफ़ी लोग पूछ रहे थे, तो देखिए अब ये पाइनएप्पल में फूल खिलते हैं, इस तरह से पर्पल कलर के होते हैं, तो इसमें फूल आ गया है। और दूसरा पाइनएप्पल जो है वो इतना बड़ा हो गया है और इसमें ये येलो इस कलर आने लगा है। मुझे लग रहा है कि ये मैच्योरिटी की स्टेज में अब पहुंचने वाला है। आ, साइज थोड़ा छोटा है, पिछले साल इससे काफ़ी बड़ा साइज मिला था। अब देखते हैं ये कब मैच्योर होता है। और ये अभी बड़ा हो रहा है, इसमें अभी काफ़ी समय है। तो दो पाइनएप्पल इस बार आए हैं दो पौधों में, और पिछले साल जिसमें पाइनएप्पल आया था उसका पौधा वहाँ पर है। ये पपीता है। यहाँ पे हमारा जो मस्क मेलन है वो लगा हुआ है। खरबूज, अब खरबूजे में क्या हो रहा है मैं आपको दिखा दूं। खरबूजे में यहाँ खरबूजा बन रहा है, ये देखिए।
ये खरबूजा बन रहा है और इस तरह के और भी खरबूजे बन रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं एक खरबूजा ये बन रहा है, ये ख़राब हो गया है। अब ये ख़राब कैसे हो गया है मैं आपको दिखा दूँ। देखिए यहाँ से ये सड़ गया है और पीछे से भी ये ख़राब हो चुका है। इसे मैं तोड़ देता हूँ। ये देखिए, ये देखिए ये दब रहा है, यहाँ से यहाँ छेद है, इसके अंदर इल्ली चली हो गई होगी। तो इस तरह के अभी काफ़ी फ्रूट ख़राब भी हो रहे हैं और बाकी एक वो अच्छा है और नए फ्रूट अभी बन भी रहे हैं। इससे हमने पाँच छः जो है खरबूज तोड़े भी हुए हैं। एक देखिए यहाँ पर भी बन रहा है, ये देखिए। लेकिन अभी इस समय इल्ली की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो इसमें ये ख़राब बहुत हो रहे हैं और इसका कंट्रोल बहुत ज़्यादा नहीं कर पाते। नीम ऑयल का स्प्रे करते रहिए, फ्लाई इस पर नहीं बैठेगी तभी कंट्रोल होगा, वरना थोड़ा बहुत तो इसमें ख़राब होंगे। इस तरह से तोड़ के हटा दीजिए। इसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं तो हमारे बैगन बैगन जो कि पिंक वाले बैगन है, इस तरह से लॉन्ग जो पिंक बैगन है ये लगे हुए हैं। यहाँ से इनकी हार्वेस्टिंग होती है। सामने की तरफ हमें खीरा मिली थी, खीरा के साथ हमने कुछ करेले लगाए हुए हैं छोटे वाले, तो ये करेले हमें यहाँ से मिलते हैं। ये देखिए ये करेले हैं और इन करेले को भी हम हार्वेस्ट करते हैं। और यहाँ कुछ बड़े वाले करेले हैं, लंबे वाले, जो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखिए कुछ लंबे वाले करेले हैं, तो वो भी अच्छे से अभी हो रहे हैं और यहाँ से काफ़ी करेले मिल रहे हैं। साथ में कुछ गिलकी लगाई हैं हमने, तो गिलकी भी मिल रही हैं। ये देखिए गिलकी लगी हैं, ऊपर भी आप देख सकते हैं यहाँ पे गिलकी हो रही हैं। तो यहाँ पे ये अभी तक जो बेल वाली sabjiyan हैं उनसे हमें sabjiyan मिल रही हैं। इस तरफ आ जाएँ तो ये कढ़ी पत्ते का अपडेट है। और अब आप देखिए कढ़ी पत्ता जो मैंने छोटा सा लगाया था अब वो बड़ा होने लगा है, उसमें न्यू ग्रोथ आ गई है, अच्छे से चल रहा है। इसमें आप जो छाछ होता है, छाछ का फर्टिलाइज़र दे सकते हैं, उसको मैं अभी देने वाला हूं क्योंकि अब इसमें इसको फर्टिलाइज़र की ज़रूरत है, धूप भी इसको मिलने लगी है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं तो ये है हमारा अमरूद। अमरूद में आ रहे हैं आप फल, देखिए इस तरह से फल आ रहे हैं। 18 बाई 18 इंच के ग्रो बैग में लगा है और इसमें भी सेम खाद या तो गोबर की खाद या बर्मी कंपोस्ट दीजिए। सामने की तरफ आप देख रहे हैं तो ये नीम का पेड़ लगाया है हमने, देखिए ऊपर से नीचे तक इस तरफ से आप देख सकते हैं तो ये नीम का पेड़ है और इसके नीचे हमने लगा दिया है भृंगराज। भृंगराज जिसे हमारे यहाँ घमरा भी बोलते हैं और इसमें इस तरह से फूल आते हैं। अब बीज बनेंगे कि नहीं ये तो नहीं मुझे मालूम, लेकिन इस तरह से इसमें फूल आते हैं। तो ये हमने लगा दिया है। पहले इसमें लगा था हमारा पुदीना। अब इसके बाद यहाँ पे आप देख लीजिए तो ये हमारा जो सूरजमुखी का फूल था, अब देखिए वो पूरा मैच्योर हो गया है। अब इसमें बनने लगे हैं बीज और इसके नीचे जो सूरजमुखी आए थे अब वो भी खिल गए हैं। देखिए छोटे-छोटे सूरजमुखी ये साइड से जो निकले थे वो भी इस तरह से खिल गए हैं। ये मैं मैंने पहले नहीं देखा था, आजकल देखिए सूरजमुखी के पौधे में नीचे से भी सूरजमुखी आ जाते हैं इस तरह से छोटे-छोटे।
इसके बाद ये है हमारा जो छप्पन कद्दू, और छप्पन कद्दू में कुछ छप्पन कद्दू कल मैंने देखा था, दो तो हमने यहाँ से तोड़े थे, एक यहाँ पे बन रहा है, ये देख लीजिए। तो एक छप्पन कद्दू यहाँ पे आप ये देख सकते हैं, ये बन रहा है, बड़ा हो रहा है। और यहाँ पे हमारा जो है नींबू, और नींबू में लग रहे हैं ढेर सारे नींबू। इस तरह से आप देखिए नींबू लगते हैं और बहुत सारे नींबू इसमें आ रहे हैं। साथ में इससे नींबू हम हार्वेस्ट भी कर रहे हैं, लगभग सात आठ नींबू हर बार हार्वेस्ट कर लेते हैं। और ये है अनार, अनार में भी यहाँ से हमने कल दो अनार तोड़े और दोनों अनार रेड निकले। उधर देखिए एक अनार वहाँ लगा है, एक अनार वहाँ लगा है, ढेर सारे इसमें आ रहे हैं फूल। नीचे हमने एलोवेरा रखा हुआ है ताकि उसे धूप ना लगे। अभी आप एलोवेरा को धूप से बचाइए, वरना इसमें सनबर्न की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है। तो हमने इस तरह से इसे रखा हुआ है यहाँ पर ही, और इस तरह से हम दे देते हैं सहारा, क्योंकि ये वरना गिर जाएगा। अब एलोवेरा में क्या होता है, इस समय आप देखिए इसकी जो स्टेम होती है उसके पास से इस तरह से पप्स निकलते हैं। इन्हीं पप्स से आप जो है नए एलोवेरा के पौधे तैयार कर सकते हैं। ये बड़ा आसान सा तरीका है नए एलोवेरा के पौधे बनाने का, तो आप इस तरह से बना सकते हैं। यहाँ से भी आप देखिए ये निकल रहे हैं पप्स, तो इनसे आप नए पौधे तैयार कर सकते हैं। अब आगे चलते हैं इस तरफ, तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ वाटरमेलन, तरबूज। अब तरबूज में बहुत अच्छा रिजल्ट हमें मिला। आप देखिए ये तरबूज काफ़ी बड़ा हो गया है, काफ़ी अच्छा है, खाने में बहुत ही मीठा लगता है। यहाँ से हमने दो तरबूज तोड़े हुए थे और एक तरबूज यहाँ पर ख़राब हो गया है, ये छोटा सा, ये देखिए, तो इसको मैं तोड़ देता हूँ। और ये ख़राब हुआ है पानी की वजह से, नीचे जो पानी था उस वजह से ये ख़राब हुआ है। इस, इस इनके नीचे हमने देखिए इस तरह से जो कॉटन बैग है वो रखा हुआ है। दूसरा तरबूज ये है, और पहली बार तरबूज में मुझे सक्सेस मिली है। पहले तो इस तरह से ये आ, होता नहीं था, लेकिन अभी इस बार थोड़ी बीच में ठंडक आ गई थी तो ये हो गया था। लीफ माइनर्स में बहुत था, अभी नहीं है, अभी पौधे बिल्कुल स्वस्थ हैं। तो ये तरबूज मिलेगा, इसकी हार्वेस्टिंग होगी और पूरा अपडेट आपको दिखाएंगे, साथ में इसे काट कर भी दिखाएंगे। मेरे हिसाब से ये एक हफ्ते और लेगा और ये तैयार हो जाएगा, फिर हम इसे काट सकते हैं। और ये अंदर से पीला निकलता है, ये भी मैं बता दूं तो पीला निकलेगा ये अंदर से। यहाँ का अपडेट देख लीजिए तो यहाँ पे कुछ पालक है जो हमारी पहले से लगी हुई थी, इसकी हमने कटिंग कर ली थी, तो फिर ये रीग्रो हो गई है इस तरह से। और इसी के साथ इस तरह से देखिए ये हरी भाजी, चौले की भाजी है, वो भी बढ़ गई है। तो ये पालक का अपडेट है। यहाँ पे हमने अरबी लगाई थी, तो अरबी के पत्ते आप देखिए कितने अच्छे हैं, ये भी हमें काफ़ी अच्छे मिल रहे हैं, इनकी भी हम हार्वेस्टिंग कर लेते हैं। और धूप में कुछ इस तरह से जल जाएंगे तो आप इन्हें शेडी एरिया में रखिए। कुछ ये चुकंदर लगी थी जो हम उखाड़ लेंगे, थोड़ी बहुत है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं तो हमारा पपीते के पौधे की अपडेट दे देते हैं आपको। अब इसमें क्या हो रहा है, इसमें आने लगे हैं फल, देखिए सेट भी होने लगे हैं। यहाँ पे देखिए ये पपीता बनने लगा है, एक पपीता वहाँ सेट हो रहा है, दूसरा यहाँ, तीसरा वहाँ, और फूल भी काफ़ी अच्छे आ रहे हैं। अब मैंने क्या किया, इस पपीते के पौधे में कल ही मैंने दे दी है खाद। खाद कौन सी दी है तो वर्मी कंपोस्ट यहाँ पे इस्तेमाल की है। पहले यहाँ पे हमने लगा दी थी धनिया, और धनिया लगाने के बाद धनिया हमने ले ली और धनिया लेने के बाद हमने हल्की गुड़ाई की और गुड़ाई करने के बाद डाल दिया इसमें बर्मी कंपोस्ट। तो अभी आप गोबर की खाद और बर्मी कंपोस्ट का इस्तेमाल करें इस तरह से पौधों में देने के लिए, क्योंकि गर्मियाँ तेज़ हैं तो ये खाद ठंडक भी देती है और इनमें काफ़ी अच्छे न्यूट्रिशन भी होते हैं। इस तरफ की बात करें तो यहाँ पे जो फूल लगे हैं, जैसे ये गुड़हल है, तो आप देखिए गुड़हल की कर दी है मैंने प्रूनिंग। अब प्रूनिंग कर दी है, प्रूनिंग करने के बाद इसमें न्यू ग्रोथ इस तरह से स्टार्ट हो जाएगी। और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं इस गुड़हल की भी मैंने कंप्लीट प्रूनिंग कर दी है। इसके साथ हमने ये गुलाब जो लगे थे हमारे, इनकी भी प्रूनिंग कर दी है। आप देख सकते हैं सारे गुलाब की मैंने प्रूनिंग की है और इन्हीं गुलाब की फिर मैंने कटिंग भी लगा दी है और वो कटिंग भी चलने लगी है, अभी मैं आपको दिखाऊंगा। इस तरफ भी आप देख सकते हैं सारे गुलाब की हमने प्रूनिंग कर दी है। प्रूनिंग करने के बाद न्यू ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। यहाँ पे हमारा एक ओरिगेनो का पौधा है, अब मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि इसे खाने में कैसे इस्तेमाल करें। इसमें इस तरह से फूल भी आने लगे हैं, फूल हैं क्या है पता नहीं, लेकिन फूल जैसा तो लग रहा है ये देखने में। और ओरिगेनो के पौधे इस तरह से हुए हैं और अभी मुझे नहीं पता कैसे इनकी केयर करना है, बाकी मैं देखता हूँ कैसे करेंगे। बाकी इनकी कटिंग मुझे लग रहा है करनी चाहिए, या तो इसमें बीज बन जाएंगे। अब देखते हैं क्या है। अगर आपने कभी ओरिगेनो उगाई है तो ज़रूर बताएं। और बाकी पौधे अच्छे हैं और खुशबू इसमें अच्छी आती है, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छी खुशबू है, ओरिगेनो जैसे ही खुशबू आती है। इस तरफ आप देख लीजिए तो भिंडी के दो ग्रो बैग, पुरानी भिंडी है ये। और यहाँ पे हमारी जो अमरूद है, अब ये अमरूद में क्या है, इनमें अमरूद होने लगे हैं बड़े इस तरह से, इस तरह से आप देखिए। तो ये सबसे पहले अमरूद में प्रूनिंग की थी, अभी अमरूद हो रहा है बड़ा, और पीछे भी एक अमरूद है और उस तरफ लगा है हमारा सीताफल। यहाँ पे दिखा लेते हैं आपको। तो यहाँ पे है हमारा जो हमने पपीते का पौधा लगाया था, इस देखिए जियो फैब्रिक ग्रो बैग में 24 बाई 24 इंच का ग्रो बैग है। नीचे हमने कार्डबोर्ड से इस तरह से मल्च कर रखा है। अब इस पपीते में आप देखिए थिकनेस भी अच्छी है, पौधा भी अच्छे से ग्रोथ ले रहा है, काफ़ी अच्छा अब रिजल्ट है। और ये रेड लेडी पपाया है, इसके बीज आपको मिल जाएंगे वेबसाइट ऑर्गेनिक बाज़ार डॉट नेट पर। यहाँ पे हमने जो लगा रखा है वो है हमारा ड्रम स्टिक का पेड़, जिससे मैं ड्रम स्टिक तोड़ता था, आपने ज़रूर मेरे वीडियो में देखा होगा। अब हमने इसकी क्या कर दी है, यहाँ से देखिए हार्ड प्रूनिंग। हार्ड प्रूनिंग करने के बाद अब आप देखेंगे तो इसमें आ गई है इस तरह से न्यू ग्रोथ। ये देखिए, अब ये जितनी भी ये नोड होती हैं, ये नोड है, ये नोड है, ये नोड आप देख सकते हैं, इनसे ग्रोथ आएगी और फिर ये फिर से ग्रोथ ले लेगा। और अभी जब ये न्यू ग्रोथ आएगी तो फिर हमें फिर से यहाँ से ड्रम स्टिक मिलेंगी। पिछले साल मैंने यहाँ से सिंगल स्टेम को कट किया था तो साइड से एक दो तीन चार पाँच ब्रांच थी। अब पाँच ब्रांच से कम से कम दस तो मुझे मिल ही जाएंगी। और ये 24 बाई 24 इंच के ग्रो बैग में लगा है। अब ढेर सारी ड्रम स्टिक आगे हमें मिलेंगी।
यहाँ पे हमारा जो बैगन है उसका पौधा है ये, और ये आप देख लीजिए हमारे गवार फली। अब गवार फली में क्या हो रहा है, इस तरह से फूल आ रहे हैं और नीचे देखिए इस तरह से गवार फली लग रही हैं, अच्छी हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस अभी थोड़ी कम आ रही हैं। हार्वेस्टिंग हमने पिछली इस हार्वेस्टिंग के एक और हार्वेस्टिंग पहले ढेर सारी गवार फली तोड़ी थी और जो परसों हार्वेस्टिंग हुई है उसका वीडियो पब्लिश है चैनल पे, आप ज़रूर देखिए। उसमें कंप्लीट हार्वेस्टिंग वीडियो है, पूरी sabjiyan हमने तोड़ी हुई हैं। यहाँ से ये बैगन का अपडेट है, तो ये बैगन लगे हुए हैं, अलग-अलग तरह के बैगन हैं। और पीछे आपको दिखा दें तो गन्ना लगा हुआ है और गन्ने में जो है अब ग्रोथ अच्छी है। नीचे आप देख सकते हैं गन्ना बन रहा है, जो पत्ते एक्स्ट्रा थे वो वही काट के हमने मल्च कर दिया है उसे। और इस तरह से ये गन्ना ऊपर जा रहा है, अठारह बाई अठारह इंच के ग्रो बैग में लगा है, आप भी लगा सकते हैं। और फिर अगले साल इसका आप गन्ने का जूस बनाइए या जैसे भी आपको इस्तेमाल करना है, बड़े आसानी से हो जाता है। यहाँ पे हमारे जो अदरक और हल्दी हैं उनका अपडेट देख लीजिए। इनको धूप में मैंने रखा था तो ये ख़राब हो रहे थे, फिर हमने इन्हें शेडी एरिया में रखा। एक जो अदरक हमने अभी लगाया था इसको जर्मिनेट करके, तो यहाँ पे आप देखिए ये हो गया, उग गया है, यहाँ पर आ गया है। एक आधा अदरक इस तरफ भी आ रहा होगा, तो इनको हम हटा के इस तरह से देख लेंगे। इसके बाद जो पहले हमने अदरक लगाया था वो ये है, तो इसके अदरक अब देखिए कुछ इस तरह से बड़े भी होने लगे हैं। और ये देखिए पौधे। इसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं तो ये पीली हल्दी है, पीली हल्दी के पौधे अच्छे चल रहे हैं, ये देखिए काफ़ी अच्छे हैं। और ये है हमारी काली हल्दी। अब काली हल्दी में क्या होता है, बीच में इस तरह से काली लाइन आपको दिखेगी, तो ये काली हल्दी के पौधे हैं। इस तरह से ये धूप में ख़राब हो रहे थे तो फिर हमने इन्हें जो green net है उसके नीचे रख लिया है और ऊपर हमने लगा रखी है green net. कैसी लगी है देखिए, ये है। तो green net हमने गार्डन में काफ़ी जगह लगाई है ताकि हमें जो भी पौधे गर्मी से ख़राब हो रहे हों उन्हें हम यहाँ पे रख पाएँ। तो इन तीनों चीज़ों का अपडेट ये है। और हल्दी, अरबी, अदरक, इन तीनों चीज़ों को आप अभी लगा सकते हैं। सबसे अच्छा समय चल रहा है, मई और जून का समय बहुत अच्छा होता है इस तरह के सब मतलब कंद वाली सब्जियों को लगाने के लिए। ये हमारा है बटरनट स्क्वैश। बटरनट स्क्वैश में देखिए इस तरह से फूल आ रहे हैं। अब ये अगर इनमें पॉलिनेशन हो जाएगा तो ये बड़े होंगे, नहीं होगा तो मैं हैंड पॉलिनेशन कर दूंगा। ये मेल फूल खिला हुआ है यहाँ पर, तो इससे मैं ले लूँगा पॉलन। ये हमारा अंगूर का पेड़ देख लीजिए, यहाँ से ये आया है और इस तरह से ऊपर जा रहा है। अब हमने इसकी क्या है, सारी साइड की जो ब्रांच है वो कट कर देते हैं। कैसे कट की जाती हैं देखिए, ये जो साइड की ब्रांच है इसे हम कट कर देंगे इस तरह से। ये जो साइड की ब्रांच है इस तरह से। अब ऊपर आप देख रहे हैं जैसे ये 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 है पत्ती, ये है मेन स्टेम, और इसके साइड में जो ये आप देख रहे हैं ये ये है इसकी दूसरी साइड ब्रांच जिसे हम कट कर देंगे। इससे क्या होगा, ये जो हमारी स्टेम है ये सीधी ऊपर की तरफ जाएगी और मैं इसे ऊपर तक ले जाऊंगा वहाँ तक, और उसके बाद वहाँ पर इसकी ऊपर की टिप को कट कर दूंगा और एक ब्रांच इस तरफ जाएगी और दूसरी ब्रांच उस तरफ जाएगी। तो इस तरह से इसको ले जाने वाले हैं। और दूसरी भी हमने कटिंग से जो लगाया था एक पौधा वो यहाँ है, इसकी हमने दो ब्रांच रखी है, नीचे से मैंने एक ब्रांच ये जा रही है, दूसरी ये जा रही है। तो इस तरह से दो ब्रांच को हम ले जाएंगे और नीचे की जो एक्स्ट्रा ग्रोथ है इसे कट कर देंगे। तो ये कटिंग से लगाया था मैंने अभी जो प्रोनिंग की थी अंगूर की, उसी की कटिंग ये लगी है। इस तरफ ये हमारा vertical grow bag, vertical grow bag में आप देखिए फूल की बड आ रही हैं इस पोर्चुलुका में, ये देख सकते हैं। और अब ये ढेर सारे फूल आएंगे, इसमें पूरा खिल जाएगा ये। अभी इसमें फूल नहीं है तो लगभग पंद्रह दिन में ये पूरा फूल से भर जाएगा। और सुबह से फूल खिले रहते हैं तो शाम तक खिले रहते हैं। इस तरह से ये हैंगिंग ग्रो बैग है, आप इसे हैंग करके गर्मियों में बहुत अच्छी ग्रीन वॉल बना सकते हैं। बहुत अच्छा लगता है, बहुत अच्छा है ये और इजी टू मेंटेन है, बहुत ज़्यादा इसमें कोई मेंटेन नहीं करना पड़ता। ये है हमारी ककोरा की बेल। ककोरा का ये मेल फ्लावर है जो कि इस तरह से हुआ है और ककोरा का जो फीमेल फ्लावर पौधा है वो ये है। इसकी बेल अभी बनना शुरू हुई है और यहाँ पे हम इसको क्रीपर तक ले जा रहे हैं। तो ये इस तरफ का अपडेट है। अब चलते हैं उस तरफ जहाँ पे लगे हैं हमारे फ्रूट प्लांट। जैसे आप देख रहे हैं तो ये अनार हैं। अब अनार के तो ज़्यादातर अनार इसी तरफ लगे हुए हैं, तो देख लीजिए काफ़ी अनार इसमें आ रहे हैं। इसके लिए कौन सी खाद देनी है उस पर वीडियो भी मैंने पब्लिश कर दिया है। मिक्स खाद का मिक्सचर मैंने वीडियो बताया है और इसका साइज़ मैं आपको दिखाऊंगा। साथ में आप देखिए ये है हमारा नींबू। अभी गर्मियों में नींबू बहुत महंगे मिल रहे हैं, हमारे यहाँ तो दस रुपये का एक नींबू है। आपके यहाँ क्या रेट है नींबू का ज़रूर बताएं। और हमारे नींबू में नींबू भी बहुत लग रहे हैं, तो इस साल लग रहा है कि हमें नींबू नहीं खरीदने होंगे और काफ़ी नींबू लग रहे हैं। तो ये नींबू है। साथ में ये जो आप देख रहे हैं ये पैशन फ्रूट है। पैशन फ्रूट में क्या हो रहा है, ऊपर की तरफ आ रहे हैं फूल, यहाँ पे फूल बनने लगे हैं इसमें, तो शायद अब इसमें भी पैशन फ्रूट जल्दी आ जाएंगे। और यहाँ पे तो ये बैगन जो लगे हुए हैं, ये सीताफल जो मैंने आपको दिखा दिया है, ये सफ़ेद वाला गुलाब आप देख लीजिए, तो इस तरह से इसमें फूल आ रहे हैं। यहाँ पे जो हमारा अनार है तो अनार में अनार लग रहे हैं, फूल बहुत आते हैं इसमें लेकिन गिर जाते हैं, लिमिटेड अनार लग पाते हैं। और इसमें धूप भी सीधी लग रही है क्योंकि ये सबसे बाहर की तरफ रखा है। इसके बाद ये अमरूद जिसमें ढेर सारे फूल आए थे, मतलब बहुत ज़्यादा फूल आए थे, 200-300 कितने होंगे मैंने गिने नहीं हैं। और अभी आप देखिए इसके जो फूल थे वो इस तरह से अब अमरूद में कन्वर्ट होने लगे हैं। बहुत सारे अमरूद इसके छोटे-छोटे गिर भी गए हैं। अभी बहुत आंधी चलती हैं या मौसम ख़राब होता है तो इस तरह से देखिए छोटे अमरूद गिरते हैं और ये कॉमन है, इनको आप रोक नहीं सकते, ये थोड़े बहुत इनके फल गिरेंगे ही। देखिए यहाँ पर भी एक दो तीन चार अमरूद लग गए हैं, तो अमरूद लगेंगे लेकिन बहुत सारे अमरूद गिर भी जाएंगे। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, देखिए चार अमरूद एक साथ लगे हैं, तो बहुत सारे अमरूद हो गए हैं। पौधे के हिसाब से सफिशियंट है। अठारह बाई अठारह इंच के ग्रो बैग में ये पिंक अमरूद का पौधा लगा है। इसके साथ ही मैंने जो कटिंग लगाई थी गुलाब की, जो मैं बात कर रहा था आपको कटिंग करके, तो आप देखिए इसमें जो कटिंग है वो इस तरह से चल गई हैं और ऊपर भी आप देख सकते हैं कटिंग में कितनी अच्छी ग्रोथ आ गई है। यहाँ पे एक दो तीन लगभग लगभग सभी कटिंग चल गई हैं, तो आप प्रूनिंग करने के बाद कटिंग को लगा भी सकते हैं। इसमें जो मैंने कटिंग लगाने के लिए जो सॉइल मिक्स ये बनाया है, इसमें पचास परसेंट गोबर की खाद और पचास परसेंट बर्मी कम, जो बर्मी कंपोस्ट सॉरी पचास परसेंट और पचास परसेंट कोकोपीट का इस्तेमाल किया है। और यहाँ पे आगे आ जाएं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने कुछ मिर्च लगाई थी, जैसे कि ये देख सकते हैं पैरेट ग्रीन, इसके बाद ये है बारहमासी, पीछे जो ये मिर्च है ये है डार्क ग्रीन कलर की जो कि तीखी होती है, ये है चिली जो कम तीखी होती है और येलो कलर की होती है, मोटी होती है, थिक बॉल है। ये शिमला मिर्च है इम्पोर्टेड, इसके बाद ये है चिली हॉट पेपर, ये भी तीखी होती है। तो इनके पौधे अभी उग ही रहे हैं बीज मतलब, और अब बड़े होंगे तो ये रेनी सीजन के लिए होंगे, लगभग अभी इनको एक महीना लग जाएगा। हमने इनको पौधे के छाँव में ही रखा है, एक महीने बाद ये बड़ी होंगी फिर हम इन्हें लगा देंगे। तो जून से वैसे आप इन्हें लगाना शुरू कर सकते हैं, मैंने थोड़ा अर्ली लगा दिया है, तो जून से आप लगाइए, पूरे जून में इनके पौधे बन जाएं ताकि जुलाई में जैसे ही मानसून आए आप इन्हें शिफ्ट कर दीजिए बड़े ग्रो बैग में। इसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं तो ये अंजीर है, और अंजीर कैसी लगती है ये देखिए, यहाँ पे लगी हुई है, मैं आपको तोड़कर दिखा देता हूँ। ये देखिए, तो इस तरह से अंजीर मिलती है, इसमें इस तरह से दूध निकलता है और इस तरह से ये होती है। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, बहुत ज़्यादा, मतलब आप अगर इसको खा लेंगे तोड़कर पौधे से तो फिर आप मार्केट की अंजीर खाना भूल जाएंगे। पौधा इस तरह से है, इसकी हमने काफ़ी प्रूनिंग करने के बाद इसकी जो कटिंग लगाई थी वो भी अच्छे से चल गई है और यहाँ से भी ये अंजीर ठीक ठाक चल रही है। इस तरह से हर दिन दो चार दो चार अंजीर हम तोड़ लेते हैं। अभी देखिए एक दो अंजीर यहाँ पर भी लगी है, ये लगी है यहाँ पर, ये भी तोड़ने के लिए रेडी हो गई है। तो इस तरह से अंजीर तोड़कर हम जब भी वाटरिंग करने आते हैं या दूसरे काम से तो फिर इनको तोड़कर खा लेते हैं। ये मैं बता रहा था आपको नींबू, और नींबू में जो नींबू हैं वो आप देख ही सकते हैं कितने अच्छे आ रहे हैं। ये देखिए इस तरह से ये साइज़ है, नींबू ये बड़ा साइज़ होता है और काफ़ी अच्छा इसमें हमें रिजल्ट मिलता है। और देखिए नींबू तो ये बड़े नींबू भी हैं और कुछ यहाँ पे आप देख सकते हैं छोटे नींबू भी लग रहे हैं, मतलब अभी भी नींबू बन रहे हैं, मतलब इसमें ढेर सारे नींबू आने वाले हैं। इसी नींबू के पौधे में मैंने खाद दिया था जो कि मिक्सचर खाद बना कर दिया था, उसका अपडेट है, आप देख लीजिए। और अनार में भी मैंने खाद दिया है, सेम ही खाद है। और अनार का साइज़ आप देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा कितना अच्छा साइज़ इसमें हमें मिलता है। और एक अनार नहीं है इसमें, आप देखेंगे तो दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, मतलब बारह, इसके बाद तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस, मतलब इसमें पच्चीस तीस अनार लगे हैं। दो पौधे हैं केवल, और अठारह बाई अठारह इंच के ग्रो बैग में ये लगे हुए हैं। और इनमें अनार ही अनार आप देख सकते हैं, जितने भी फूल थे जो अनार में कन्वर्ट हो गए हैं वो लगे हुए हैं, बाकी फूल गिर गए हैं। और आप अगर ध्यान देंगे तो देखिए एक ही छोटी सी स्टेम में इस तरह से दो अनार, ऊपर एक अनार, मतलब कि बंच में भी अनार लग जाते हैं। ये देखिए यहाँ पर भी दो तीन अनार लगे हैं। ये पहले हो गए थे मैच्योर, तो अब ये धीरे धीरे तोड़ने लायक हो जाएंगे जब यहाँ पे इनके पॉलन पूरे तरह से ड्राई हो जाएं। और देखिए जब तीन चार महीने का ये हो जाए तब आप इसे तोड़िए तो ये रेड निकलेगा, ज़्यादा अर्ली तोड़ लेंगे तो फिर वो वाइट निकलेगा। इसके बाद ये है मौसम्बी का पेड़ जो कि चल रहा है, अभी इसमें फ्रूटिंग नहीं हो रही है। ये है हमारा बीज से उगाया गया अमरूद, और बीज से उगाए गए अमरूद में फल बने थे तो ऊपर के कुछ ये फल ख़राब हो गए हैं। नीचे के देखिए, नीचे के फल जो हैं अभी ठीक हैं, चल रहे हैं और बड़े होंगे तो देखते हैं कैसा ये निकलता है। पौधा काफ़ी अच्छा है और बीज से उगाया था तो दो साल बाद इसने जो है फ्रूटिंग कर दी, हमने इसमें प्रूनिंग कर दी थी तो अच्छा है कम से कम थोड़ा जल्दी फ्रूटिंग हुई क्योंकि बीज से उगाए गए पौधे में चार पाँच साल का समय लगता है। ये हमारा कागजी नींबू है, कागजी नींबू ठीक चल रहा है। अब इसकी ग्रोथ काफ़ी हो गई है, यहाँ पे कुछ स्टेम इस तरह से सूखती हैं तो इन्हें आपको काट देना है, डाई बैक ताकि स्टार्ट ना हो। इसको आपको बिल्कुल नीचे से यहाँ से काट दीजिए, मैं अभी काट दूंगा इसे। तो कुछ स्टेम सूखेंगे, नींबू में ये होता रहता है, ये ज़्यादा प्रॉब्लम की बात नहीं है, लेकिन आपको देखना है पूरी स्टेम नीचे तक तो नहीं सूखती जा रही, वरना वो डाई बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। कागजी नींबू का पौधा नर्सरी वाले ने तो ऐसा बोल के दिया है कि ये कागजी नींबू का है, अब इसमें फ्रूटिंग होगी तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, क्योंकि मैंने कागजी नींबू का मुझे पहचान नहीं है कैसा होता है। और इसमें मैंने खाद दिया था, पिछले सर्दियों में इसमें फ्लावरिंग हुई थी, इस गर्मी में कोई फ्लावरिंग नहीं हुई, तो मे बी हमें और खाद देनी होगी, तो इसमें बोन मील वगैरह इस बार दे देंगे। ये संतरे का पौधा, ये चेरी, अच्छा चेरी में भी प्रूनिंग करने के बाद काफ़ी अच्छी ग्रोथ आ गई है, इसमें भी काफ़ी ग्रीनरी आप देख रहे हैं। प्रूनिंग कर दी थी, पौधा मुरझा रहा था तो अभी ठीक है, थोड़े कम पत्ते हैं तो अच्छे से चल रहा है। अंजीर की जो कटिंग मैंने बनाई थी उसकी कटिंग यहाँ लगा दी है, तो अब ये कटिंग देखिए धीरे धीरे ग्रो होने लगी हैं। पहले तो हमने काफ़ी समय तक लगाया नहीं था, फिर मैंने सोचा कि चलो लगा देते हैं। यहाँ पे हमारे एप्पल बेर, और एप्पल बेर में जो बेर हैं वो बड़े तो हो गए हैं लेकिन ये सूखने लगे हैं, अब गर्मियाँ तेज़ हैं। देखिए ये कितना बड़ा एप्पल बेर आ गया है, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कितना बड़ा ये एप्पल बेर लगा है, लेकिन अब ये सूखने लगे हैं क्योंकि गर्मी में मुश्किल है ये पक पाएँ और बड़े हो पाएँ। फूल अभी भी आ रहे हैं इसमें, फूल आते ही रहते हैं, बंद ही नहीं होते। ये चीकू का पेड़ हमारा, और चीकू के पेड़ में देखिए एक तो यहाँ पर एक चीकू है, ये देखिए यहाँ पे एक चीकू लगा हुआ है, और एक पीछे की तरफ आप यहाँ देख सकते हैं तो यहाँ पर भी एक चीकू लगा है। तो दो चीकू ये हैं, ठीक ठाक हैं, बाकी पकेंगे कब नहीं पता, अभी थोड़े छोटे हैं। ये अमरूद का पौधा हमारा पिंक अमरूद जो मैंने एयर लेयरिंग से तैयार किया है और जो सॉइल लेस पॉटिंग मिक्स में लगा हुआ है। ये देखिए सॉइल लेस पॉटिंग मिक्स कुछ इस तरह से होती है। इसमें आप, इसमें हमने खाद भी दिया था, वो खाद आपको ऊपर ऊपर दिख जाएगा। ये देखिए कुछ खाद है जो मिक्सचर बना के बोन मील और दूसरी खाद का हमने दे रखा है यहाँ पर, और इसमें फ्रूटिंग भी हो चुकी है, आप देख सकते हैं। पहले ही साल में इसमें जो है दो अमरूद हमारे ये लग गए हैं और दोनों अमरूद ठीक हैं। बस बाकी इसमें न्यू ग्रोथ भी अब स्टार्ट हो गई है। इस तरह से पौधे में न्यू ग्रोथ ये करने लगा है, स्टेम भी काफ़ी अब थिक होने लगी है।
यहाँ पे हमारे आम और आम में क्या हो रहा है, आम में अब न्यू ग्रोथ स्टार्ट हो रही है थोड़ा थोड़ा मैं देख रहा था। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं तो ये देखिए आम में न्यू ग्रोथ आ रही है और यहाँ पर सब अच्छा चल रहा है। तो मैं इसका पानी बंद करने का प्लान कर रहा हूँ। यहाँ पे पानी ड्रिप से होता है, ये देखिए गोल छल्ला है और इसी में ये फूल लगे थे गेंदे के, तो ये देखिए नए पौधे आ गए हैं, इन्हें उखाड़ कर हम नई जगह शिफ्ट कर लेंगे। और इस तरह से अगर आपने पौधे लगा रखे हैं तो बाद में फ्री में आपको गेंदे के पौधे मिल जाएंगे। इसके बाद ये अमरूद का पौधा और ये है हमारा जो है चेरी का, जिसकी हमने प्रूनिंग की थी वो प्लांट। तो ये है कंप्लीट गार्डन का अपडेट और गार्डन के प्लांट का अपडेट। सारे पौधे आपने देख लिए हैं, कुछ एक दो पौधे में परेशानी है उन्हें दूर कर देंगे। रोग वगैरह ज़्यादा नहीं है, एफिड्स का अटैक है केवल हमारी जो सेमफली में है और बरबटी में है, तो वहाँ पे नीम ऑयल का स्प्रे कर देंगे। गार्डन ठीक चल रहा है। यहाँ पे हमने अभी कुछ नहीं लगाया है, मिट्टी को हम थोड़ा सा रेस्ट दे रहे हैं, मिट्टी को हम थोड़ा सा आ, अभी आ, और इसमें खाद वगैरह मिलाएंगे। जून के लिए ये मिट्टी तैयार हो जाएगी और फिर इसमें हम लगाएंगे रेनी सीजन की sabjiyan, जो कि जून से लगाना मैं शुरू करने वाला हूँ। तो उसका अपडेट भी आपको garden tour के वीडियो में या दूसरे वीडियो में मिल जाएगा। आज का ये garden tour का वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं। वीडियो में आपको कोई भी डाउट है, अगर वीडियो से मैं दिखाए गए पौधों के बारे में आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट्स कर सकते हैं। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि आपको इस तरह के और भी जो है वीडियो मिलते रहें। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं। साथ में आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी gardening.